नमस्कार दोस्तों, मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह, आप देख रहे हैं फरीदाबाद लेटेस्ट न्यूज़। हमारे सामने बैठे हैं सोतई गांव के दिनेश कुमार और उनकी पत्नी सोनिया। ये लोग बहुत परेशान हैं। गांव के कुछ लोग इनको परेशान कर रहे हैं। हम इनसे बातचीत करते हैं। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
दिनेश कुमार जी।
पिताजी का क्या नाम है?
श्री भूप सिंह।
सोतई गांव में ही रहते हैं?
जी बिल्कुल सोतई में रहते हैं सर।
कुछ दिनों पहले आपके खिलाफ कंप्लेन लिखवाई गई थी, आप अपने माता पिता को परेशान करते हैं, मारपीट करते हैं, क्या ये बात सच है?
जी। नहीं, ये बात बिल्कुल भी सच नहीं है सर। लेकिन क्या है कि हमारे जो घर परिवार के ही बंदे हैं जो, उन्होंने हमारे माँ बापों को भड़का करके और हमारे खिलाफ करवा दिया उन्होंने बिल्कुल।
हम्म। जो कंप्लेन आपके पिताजी ने दी थी उसके बारे में बताइए, क्या वो सच है?
जी।
क्या सच में आप मारपीट करते हैं?
नहीं सर, नहीं सर, मैंने कभी भी अपने माँ बाप को कभी भी हाथ नहीं लगाया।
कसम खा के बोल सकते हैं ये बात?
हम अपने बच्चे के ऊपर हाथ धर के कसम खा के बोल सकते हैं।
हम्म।
एक हमने कभी भी अपने माँ बापों के बारे में नहीं कभी माइंड में सोचा, नहीं कभी उनके तरफ हाथ उठाया।
आपके पिताजी कंप्लेन क्यों करवाएंगे ये बताइए फिर। क्या झूठी कंप्लेन करवाएंगे?
सर
क्यों करवाएंगे झूठी कंप्लेन?
सर उन्होंने उनके माइंड में पता नहीं क्या भरा है क्या नहीं भर दिया हमारे पड़ोसियों ने, मतलब हमारे माँ बाप को हमारी तरफ खिलाफ कर दिया उन्होंने, हमारे भड़का दिया है।
भड़का दिया है। क्यों भड़का दिया है? और सुना है आपको बेदखल भी कर दिया आपके पिताजी ने?
जी जी जी, बेदखल कर दिया है, भड़का करके बेदखल कर दिया है और वो हमारे ज़मीन जायदाद पर कब्जा करना चाहते हैं।
हम्म। कौन ऐसा चाहता है?
हमारे पड़ोसी हैं जो।
पड़ोसी हैं।
जी।
आप इकलौते बेटे हैं?
जी, मैं अकेला लड़का हूँ अपने माँ बाप।
बेदखली से पहले तो आप ही देखभाल कर रहे होंगे अपने माता पिता की।
जी, मैं ही देख जी मैं ही देखभाल करता था सर।
अब तो कोई नहीं होगा, अकेले रहते होंगे मेरे ख्याल से माता पिता।
जी वो जी वो अकेले रहते हैं माता पिता मेरे।
अच्छा।
और अलग मकान में रहते हैं जो पुराना वाला मकान है।
आपको वहाँ से निकाल दिया गया है।
हाँ जी, हमें वहाँ से निकाल दिया।
अब आप कहाँ रहते हैं?
हम थोड़ी सी दूरी में अलग रहते हैं सर।
अपना मकान लिया है?
जी, अपना मकान लेकर के।
अच्छा, आपकी बहनें भी होंगी?
जी, मेरे से छोटी तीन बहन हैं सर।
तीन बहनें हैं, छोटी हैं, शादी हो गई सबकी?
जी। हाँ जी सर, सबकी शादी होगी सर।
आपके कितने बच्चे हैं?
सर मेरे दो लड़के एक लड़की हैं सर।
अच्छा, तो जैसा कि आप कह रहे हैं कि कुछ लोगों ने आपके माता पिता को आपके खिलाफ भड़का दिया ताकि आपको बेदखल कर दें और आपके माता पिता अकेले हो जाएं, फिर वो कब्जा कर सकें।
जी। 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 कब्जा कर सकें और कोई पता नहीं है वो उनकी हत्या भी कर सकते हैं।
अच्छा।
जी, और उनकी उनकी हत्या करके ज़मीन जायदाद पर कब्जा भी कर सकते हैं। अब हम तो मकान से जहाँ हमारे माँ बाप रहते हैं उनसे काफ़ी दूर रहते हैं।
अच्छा। नहीं, आपके माता पिता को कोई दिक्कत होगी तो आपको ज़रूर बताएंगे, कुछ ना कुछ तो बताएंगे ना।
लेकिन उन्होंने तो अपनी तरफ इतना कर रखा है ना उनको कि उन्होंने उनको समझ में ही नहीं आ रहा उसे क्या क्या करना है।
अच्छा, आपके माता पिता को समझ में नहीं आ रहा कि कुछ लोग जानबूझकर सोची समझी साजिश के तहत उनको आपके खिलाफ भड़का दिया ताकि वो आपको बेदखल कर दें और वो पीछे से कब्जा कर सकें।
कि साजिश से। जी। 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 कब्जा कर सकें।
आपके माता पिता को ये बात समझ में नहीं आई।
जी नहीं, उनके समझ में नहीं आ रही सर।
अच्छा, ब्रेन वॉश कर दिया उन्होंने पूरी तरह से।
जी। जी सर।
अब आप अलग रहते हैं, काम क्या करते हैं दिनेश जी?
जी। सर हमारी कॉस्मेटिक की शॉप है, हस्बैंड वाइफ दोनों ही शॉप पर जाते हैं।
हम्म। अच्छा, दोनों ही काम धंधे में लगे रहते हैं।
जी। जी। जी सर।
तो आपके माता पिता की जान को खतरा है आप कहना चाहते हैं।
जी, हमारी माता पिता को जान को खतरा है क्योंकि हम भी सुबह आ जाते हैं, शाम तक कोई नहीं रहता घर पे, पीछे से भी हमला कर सकते हैं और अब हम करवाई दिया है, मेरे को तो बेदखल करवाई दिया है और मेरे घर से काफ़ी घर दूर भी है, पुराना वाला घर है जो हमारे माँ बाप जिसमें रहते हैं।
हम्म। आपको बेदखल करवा ही दिया है, हैं? हम्म हम्म। हम्म।
क्या पता ये रात को कब हमला कर दें या किसी भी दिन कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। और
आप पुलिस से प्रशासन से क्या मांगे सर आपकी?
पुलिस प्रशासन से सर मेरी यही मांग है कि मेरे माता पिता पिता की सुरक्षा की जाए।
अच्छा ठीक।
जी।